शार्दा चिटफन गोटाले में कॉलकाता के पूर्व कमिशनर राजीव कुमार पर कोट ने बड़ी रहा देते वे उन्हें अग्रिम जमानत दे दी है हाई कोट ने कहा है कि राजीव कुमार को सिब्याई के साथ में सहयोग करना होगा जब जब बुलाये जाएगा पेश होना होगा निर्देश दिया है कोटने कि सिब्याई को उपस्ति थी कि 48 घंटे पहले नोटिस भी देना होगा जब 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 हो सिब्याई को उनसे इंटरोगेशन करने की उससे 48 घंटे पहले वो राजीव कुमार को नोटिस दे इसे पहले बश्य मेंगौल के एक अदालत ने आईपिएस राजीव कुमार के अगरिम जबानत याचिका शनिवार को खारिश कर दी थी तो तरसल अगरिम जबानत के लिए इन्होंने भी पहले से कोशश की थी मगर एक अदालत ने अगरिम जमानत की आचका को राजीव कुमार के खारिश कर दिया था मगर फिर उन्होंने अपील किया हाई कोट में जहां पर हाई कोट में उनकी अगरिम जमानत को मन्सूर किया और उस पर राहत राजीव कुमार को मिली है बगर यराहत कब तक होगी गरफतारी के तलवार अभी भी फिलाल लटक ही रही है क्योंकि इंट्रोगेशन, इंस्टिकेशन, सीबियाई जिस तरीके से कर रही है उसे मुश्किलों का जो अमबार है इस वामने में वो काफी जादा देख रहा है